अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कुवैत से एंट्री पीसीआर को लेकर खबर सामने आ रही है और नया tourist visa, family visa open को लेकर भी खबर सामने आई है। दोस्तों, कुवैत में एक प्रस्ताव रखा गया है जिसमें बताया है कि बिना वैक्सीनेटेड प्रवासी भी कुवैत में प्रवेश कर सकेगा। साथ ही कुवैत टूरिस्ट वीज़ा और फैमिली वीज़ा जल्द ही ओपन करने वाला है। दोस्तों, खबर काफ़ी अच्छी है, खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बने रहें वीडियो के आखिर तक। कुवैत में एक प्रस्ताव रखा गया है जिसमें बताया है कि बिना वैक्सीनेटेड प्रवासी भी कुवैत में प्रवेश कर सकेगा, लेकिन उसके पास एक नेगेटिव पीसीआर टेस्ट होना ज़रूरी है। साथ ही बताया है कि वैक्सीनेटेड प्रवासी भी कुवैत में प्रवेश कर सकेगा अगर उसके पास एक नेगेटिव पीसीआर नहीं है और वो पहले से वैक्सीनेटेड है तो वह कुवैत में प्रवेश कर सकेगा। इसी को लेकर कुवैत में एक प्रस्ताव रखा गया है जिस पर जल्द ही फैसला आने वाला है। साथ ही कुवैत से जाते समय और कुवैत में प्रवेश के समय एक ही पीसीआर रिजल्ट दिखाया जा सकता है। मंत्रालय ने अपने ट्विटर के माध्यम से ये जानकारी दी है कि कुवैत से अराइवल के लिए एक ही पीसीआर टेस्ट रिजल्ट का उपयोग किया जा सकता है, लेकिन शर्त यह है कि रिटर्न फ्लाइट के लिए सैंपल का पंजीकरण बहत्तर घंटे के अंदर किया गया हो। साथ ही आप लोगों को एक खुशखबरी और शेयर कर दें, कुवैत में फैसला लिया गया है फैमिली वीज़ा और टूरिस्ट वीज़ा ओपन करने का। बताया है कि मार्च तक ओपन होने की उम्मीद है। यहाँ बता दें कि डेढ़ साल से ज़्यादा समय के बाद आंतरिक मंत्रालय ने अगले मार्च तक देश में टूरिस्ट वीज़ा और फैमिली वीज़ा खोलने का प्लान बनाया है। बता दें कि प्रवासियों के लिए सभी प्रकार के वीज़ा खोलने के कैबिनेट के फैसले के बावजूद परिवार का दौरा और टूरिस्ट यात्राएं अभी भी निलंबित हैं। कैबिनेट का फैसला केवल work visa, commercial visa, visit visa और फैमिली वीज़ा पर ही लागू किया गया था। साथ ही कुवैत में 40 साल और उससे ज़्यादा उम्र के लोग बिना अपॉइंटमेंट के बूस्टर खुराक ले सकते हैं। यहाँ बता दें कि कुवैत के स्वास्थ्य मंत्रालय ने आज एक ऐलान किया जिसमें बताया कि कोरोना वैक्सीन की बूस्टर खुराक 16 साल और उससे ज़्यादा उम्र के हर व्यक्ति को दी जाती है। दूसरी खुराक की तारीख के छः महीने के बाद बूस्टर खुराक दी जाएगी। एमओएच ने ये भी कहा कि 40 साल और उससे ज़्यादा उम्र के कोई भी व्यक्ति को देश में सभी टीकाकरण केंद्रों पर बिना पूर्व अपॉइंटमेंट के बूस्टर खुराक ले सकता है। हालांकि 40 साल से कम उम्र के लोग इसे केवल अपॉइंटमेंट के अनुसार ही प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, कुवैत की ऐसी ही खबर के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारा नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।